हलो दोस्तो आप सभी का स्वागत आपके अपने यूटूब चैनल एक्सजेंस ट्वंड़ीटो प्रडिक्शन टू यूटुब चैनल में दोस्तों यह अपना नया यूटूब चैनल है तो अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल टुर्णामेट जो कि प्रो कबड़ी का होने वाला है तो वो बहुत ज़दा इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि देखो कबड़ी के अंदर फेंटसी में पहली बार अगर हम एक्सचेंज पर खेलेंगे तो देखो क्रिकेट भी इतना यूनीक त्रीकेजम खेलें एक प्ले करेंगे की हाइड के से थोड़ा सा मैं कि हाइली वह प्रोफिटेबल टुर्नामेट रहने बार है क्योंकि प्रूंट स्थी करेंगा एक। प्रेमियम मल्टी वेकर में कौन सी बेश्ट भी करहेगी इस वीडियो में पुरा विस्तार से बात करेंगे तो सबसे इंपोर्टेंट चीज अगर आपने यूटूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना देन दोस्तों यह अपना टेलेग्राम चैन अना उनमें से जो क्रिकेट प्रेडिक्शन जिसका नाम हो ड्रेमले उनका लोगो लगाओ उसको आप जोइन कर लेना पूरा एक बार देखो उसके अंदर आके उपर नीचे ऐसे देख लेना कि मतलब रियल चैनल ही है ना तो उसको आप जोइन कर लेना हम जो लगातार खेल वर्ल्ड कप में जो हुआ था जो फाइनल में जो दो टीमें थी न्यूजिलेंड और इंगलेंड वहां पर मैं ये मानता हूँ कि देखो जो विनर्स थी वो न्यूजिलेंड होने वाली थी बट बाई लग बाई चांस अगर हम बात करें तो इंगलेंड वो मैच जीत गया क्योंकि उनका उस दिन शायद लग अच्छा था ना बट रिवेंज की अगर हम बात करें रिवेंज ले सकते हैं इस वर्ल्ड कप में यही हो रहा है कि एक टीम दूसरी टीम से रिवेंज निकाल रही है हमने सब कुछ देखा हमने देखा साउथ अफरीका ने किस परकार से को हराया बले दसорन से हरी हो बत हराया एक मुश्किल फिकट पर इंडिया पाकिस्तान के मैच में पाकिस्तान कभी बींडिया को वर्ल्ड कप टी-hr इंटरनेशनल के जो वोल्ड कुप फॉर्मेट उसमें कभी नहीं हरा पाया था उसने भी इंडिया को हरा दिया और उसके बाद अगर हम बात करें तो उपर नीचे सब कुछ हो रहा था और तो वही बात हम बोलें कि जो रिवेंज है वो इंगलेंड की टीम से न्यूजिलेंड में बात करें ने कि बातके बहुंत जाएंग और सबसे as कुदाबी का जो स्टेडियम हो वांके विकेट वैसे ही मतलब दीमें दीमें चलती है थोड़ी सी दीमें हो जाएगी डियू फेक्टर भी हमें देखने को मिलता ही है यह चेस वगिरा थोड़ा सा असान रहता इस विकेट पे बट गेम जो हो मैं अगर बात करो तो बहुत ज़ प्लस की इनिंग ना होती तो शायद स्कोटलेंड न्यूजिलेंड को इसली बीट कर देता क्योंकि स्कोटलेंड सिर्फ सोला नहीं पीछे रहा था तो अगर गप्टिल भी चला जाता उसकेस में तो फिर देखो न्यूजिलेंड की हार पकी थी बट टीम अच्छे है सभी प सबसे बैठरी तो सबसे इंपोर्टन चीज अगर आप बात करें देखो इस गेम के इनको नीड होती है जो बड़ा गेम होता है जो बड़े मैच होते हैं उसके अंदर ये अपना पूरा योगदान देते हैं जैसे अफगानिस्तान एक लाभ हमने देखा एक मुश्किल विक पिक बनता ही है बड़ जो बाय करना चाहते है उसके लिए मैं एक सजेशन ये दूँगा हम सिंगल सिंगल पिक से भी खेले आपको पता है और विनिंग भी हुए है बस थोड़ा सा ये डिपेंट रटना के थोड़ा सा टोस पे जान देना और आफटर टोस अब पतान होते है न लगबग यहां पर फोल्दिंग करते हैं जैसा रोय जो होता है थे शलंका को बैर यांपे बहुत सारे केच चेचे लिये तो Ken Williamson कप्तान होते हैं वो लगबग पावर प्ले के अंदर रहते हैं ताकि वो अपने बोलर से जो बात कर सके उनको समझा सके तो वो लगबग यहां पर फिल्डिंग करेंगे तो यहां पर कैचेज आने का चांस बिनेगा तो Ken Williamson कैचेज भी पकड़ सकते हैं देखो यह लगाते हैं तो इस गेम में मेरे को लगता है यह फ्रीली खेलेंगे और तो आपको अगर ओफर में 39 में मिले तो कप्टिल को ट्राइब कर लेना यह भी देखो यहां पर रहेंगे लगब तो जब लाइस्ट के वर्स में हीटिंग करते हैं तो यहां पर कैचेज आने के आपको मिलने वाले अब मेरे को जहां तक लगता है ड्वेन को नमें इस गेम में थोड़ा सा फ्लोपने के चांसे बनता है इस वर्ल्ड कप में इतना अच्छा काम नहीं किया जिस हिसाब का इनका नाम है उस आप से नहीं चले बट थोड़ा से विकट कीपिंग करने वाले इनको भी आप सेले के लिए ट्राय कर सकते हूं एक दो गेम में आप जैसे देखोगे तो इन्होंने इनिंग्स को संबाला भी है ग्लेन फिलिपस ने बट वो छोटी टीम्स के खिलाव जैसे अगर पाकिस्ताने खिलाव देखे सिर्फ चोधा पॉइंट इंडिया किला वेटिंग नहीं उसके बाद अफगनिस्तान के खिलाफ फिर बैटिंग नहीं तो कुछ भी हो सकता है अगर मुस्ट प्रविली अगर बोलू सेफली तो आ अगर सेल करो के तो भी ज्यादा प्रॉफट ने होगर सेले मतलब एक ऐसा प्लेयर जो कि ना तो ज्यादा प्रॉफट देने का चांस बनता है ना सेल का तो आप अपने कोडिंग भी जा सकते बट मुस्ट प्रविबली मैं सेलिक लिए सज्जेस्ट करने वाला गलेन फिलिप्स की बात कर ली केनम लिमसन की बात कर ली गप्टिल की बात कर ली डेरली मिचल की अगर हम बात करें डेरली मिचल एक ऐसा प्लेयर है जिसको की न्यूजिलेंड की टीम में एक टाइम तो जगह भी नहीं थी जब जगह मिली तो पांच और चेटे नंबर पे देते हैं ज्यादा तर बोलिंग डाल देते हैं अगर पुरे मैच के बात करें तो 80% जो इनका काम बोलिंग का होता था बट एकदम से कोई थोड़ा दिमेंदी में चलते आउट होते गए इस गेम के बात करो 28 के कोडिंग थोड़ा सा सेफ रहने वाली हैं सेल के लिए लिए जहां तक मैं बात करूँ प्रेशा इस गेम हैं मारक बात करें स्टार्ट में यह स्टेड़ी क्या चलते हैं लोगिट होती है तो मोहिनली को लेकि आते हैं मोहिनली इस वर्ल्ड कप में अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा काम किया लगातार विकर्स चटके पर तेक एक मैच के अंदर सिर्फ और सिर्फ अगर ऑस्ट्रेलिया इंग्लेंड का मैच निकाल दे जहां पे इनको बॉलिंग नहीं दी क अब बहुत सारे लोग बोलते हैं आफ्टर टोस्ट पिक दिया करो मैंने दो पिक दिया है अभी आपको इन दिनों क्योंकि मैं थोड़ा बीजी रहता था आपको मैंने बोला था बट उनमें भी दोनों में प्रोफिट ही हुआ हमारा अच्छा का सा प्रोफिट वाजिस एक अब चाहिए बट जितने भी बोलर से वह आफ्टर टोस आपके लिए काम रहने वाले है क्योंकि आफ्टर टोस्ट ही हम डिसाइड कर पाएंगी क्योंकि अगर हमें पता लगा कि या ड्यू फेक्टर रहने वाला तो फिर उसको बाइकरने का मतलब नी बनता ना तो मैं आप चेज करती है न्यूजिलेंड फिर इंग्लेंड के बोलर्स का इतना ज्यादा काम ने रहेगा बट एक चीज़ याद रखना ये मैच जो आना वह ज़्यादा रोमांचिक होने वाला है और न्यूजिलेंड की आपको पता यह वैसे इतने ज्यादा विकट्स थ्रो नहीं करत जहां तक मेरे को लगता है बोल अंदर आएगे सावधी बोल्ट दोनों इनको प्रेशान कर सकते हैं तो एक चीज का मैं आपको यह बोलूगा कि देखो आप इनको बाई के लिए मट ट्राय करना थोड़े से रिस्क है जिसको लगे वो ट्राय कर लेना बट मेरे लग काम करता है तो चल जाएगा क्योंकि प्रेश राइस गेम है तो उसमें शायद बटलर इतना चा काम ना कर पाए प्लेयर अच्छे हैं पावर प्लेय में बैटिंग करेंगे हिट भी लगा सकते हैं विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं बट मैं आपको च्टिल यही का बनता और वो ओपनिंग करेंगे बेश्टो अपने सेम नंबर पे करेंगे तो आफटर टोस नजर रखना अगर बिलिंग सबाए के लिए मिले 18 रुपे में और बेटिंग ओपनिंग में बोल दे मोर्गन बोल देगा ठीक हमारा जैसा होई कि जिए रिप्लेस्मेंट बिल लाश्ट गेमे में इनको सेल गले ट्राइग था आपको जो भी इंगलेंट का मेश था उसमें प्रोफिट दिया है इस गेमें भी मेरे को जहां तक लगता है देखो थोड़ा सा सीजन इनके लिए डाउन ही जा रहा तो आप इनको सेल गले ट्राइब कर सकते हो एक अच्छी प्रोड के लिए बढ़ी आ रहेने वाले लिविंग श्टेंट देखो अभी मैं एक्सपेक्टर लग रहे है मेरे को पता नहीं कहां पर बैटिंग आईगी हो सकता है इनको भी ओपनिंग रहा देक्योंकि बहुत जादा उप्शन से इनके पास चोनी बेस्टों भी आपनिं प्रीमियम मल्टी बेगर के अंदर केन विलियम से रहता है उसके बाद सेकिंड मेरी बटलर रहता है तो इन दो के साथ आप जा सकते हो बागे आप अपने कोडिंग भी थोड़ा ट्राइगर सकते हो बट चिल मैं आपको दो पिक ही बताने वाला हूं दोनों सब्सक्राइब करें मेरे को बागी मिलते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा रहा है आपको लाइक कर देना कॉमेंट भी आप कर सकते हो और यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं नेक्स्ट टुडियो में तब तक लिए जैहिंद जैबारत